हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम बनाएंगे दोस्तों ये टेक्सचर रिवील इफेक्ट। दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा कूल इफेक्ट है, आपकी जो प्रोडक्ट एनिमेशन है उसको और भी ज़्यादा मज़ेदार बनाता है ये। इसको हम टोटली blender में बनाना सीखेंगे प्रोसीजरली, ठीक है। जो भी आपका टेक्सचर हो, मान लीजिए आपके पास कैन है, कोई प्रोडक्ट है, कोई शैम्पू है, कोई जूस बॉटल है, उस पर जो भी टेक्सचर आपने अप्लाई कर रखा है उसके आगे हमें सिर्फ ये कुछ बेसिक नोड ऐड करने हैं जिसकी जिसकी मदद से हम ये टेक्सचर बना सकते हैं। एंड इस टोटली प्रोसीजरल, हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं, इसके बीच की ट्रांजिशन कंट्रोल कर सकते हैं, इसमें जो नॉइस आ रही है वो कंट्रोल कर सकते हैं, हम चाहते हैं तो डिस्टॉर्शन ऐड कर सकते हैं जब ये टेक्सचर रिवील हो रहा है। एंड इसकी जो इंटरनल बॉडी है, यानी कि जो नीचे वाली है, उसको भी हम कंट्रोल कर सकते हैं। उसका बेस कलर हो गया, मेटेलिक रहेगी नहीं रहेगी, नॉन मेटेलिक रहेगी, उसकी रफनेस, उन सबको हम कंट्रोल कर सकते हैं। एंड ऐसा मज़ेदार हम प्रोसीजरल टेक्सचर रिवील इफेक्ट हम blender के अंदर क्रिएट करेंगे आज। तो दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर लीजिए, इस वीडियो को Like कर दीजिए। एंड दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि ये ब्लेंड फाइल को आप खुद एक्सप्लोर करना चाहते हैं तो दोस्तों ये आपको मेरे पेट्रियन पर मिलेगी। पेट्रियन की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप ज़रूर जाकर चेकआउट कीजिए दोस्तों, मुझे वहाँ पर सपोर्ट कीजिए ताकि मैं ऐसी मज़ेदार वीडियो कंटिन्यूसली क्रिएट करता रहूँ। तो दोस्तों मैंने अपना blender 4.1.1 ओपन कर लिया है, मैं यहाँ साइड पर क्लिक करता हूँ। सो दोस्तों हमारे पास सीन में एक कैन है जिसकी पूरी सीरीज़ हमने इस चैनल पर अपलोड कर रखी है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। इसका हमने टेक्सचर भी बनाया था। एंड इस पर दोस्तों हमने एक टेक्सचर लगा रखा है कोका कोला का, ठीक है, ये कुछ इस तरीके दिखता है, ठीक है। सो दोस्तों टेक्सचर बनाना, मल्टी लेयर टेक्सचरिंग, ये सब ऑलरेडी देख चुके हैं जब हमने कैन की सीरीज़ बनाई थी। इस वीडियो में दोस्तों हम टेक्सचर रिवील इफेक्ट बनाना देखेंगे। सो दोस्तों मैंने अपनी कैन सेलेक्ट करी, ये पूरा इसका जो इस पर टेक्सचर लगाया है उसका नोड सेटअप है, ठीक है। हमें करना क्या है कि हमें इसको नहीं छेड़ना है। मान लीजिए आपने जो भी अपने प्रोडक्ट पर जिस भी टाइप का लेबल लगा रखे हैं, टेक्सचर लगा रखे हैं, आपको उसमें कुछ भी चेंजेस नहीं करने, हमें जितने भी नोड्स ऐड करने हैं इसके आगे ऐड करने हैं। सो जो भी आपका टेक्सचर है उसमें कोई भी चेंजेस नहीं होंगे, ठीक है, तो डोंट वरी। सबसे पहले हमें करना क्या है दोस्तों, हमें ऐड करना है ग्रेडियंट टेक्सचर। ग्रेडियंट टेक्सचर क्या करेगा, जैसे कि ये जो हमारा इफेक्ट आएगा, चाहे वो बॉटम टू टॉप आए या टॉप टू बॉटम आए या लेफ्ट टू राइट आए, उसके लिए हम यूज़ करेंगे ग्रेडियंट टेक्सचर का। सो हम जाएंगे ऐड में, ऐड में जाके टेक्सचर्स में, यहाँ पर हमें मिलता है दोस्तों ग्रेडियंट टेक्सचर। सो इसको हम यहाँ पर प्लेस कर देंगे। एंड अगर दोस्तों आपने नोड रैंगलर एड ऑन को इनेबल नहीं कर रखा, सो आप एडिट में जाके प्रेफरेंसेस में जाके एड ऑन्स के सेक्शन में जाके यहाँ पर सर्च कीजिए नोड रैंगलर एंड इस एड ऑन पे टिक लगाकर सेव प्रेफरेंसेस कर दीजिए। सो सिंपली हम करेंगे क्या, control shift and left click करेंगे जिस भी नोड पर, वो डायरेक्ट हमारे मटेरियल आउटपुट में जुड़ जाएगा। अगर इस पर करते हैं तो ये जो ये जुड़ जाएगा, इस पर करेंगे तो ये जुड़ जाएगा, ठीक है। सो अभी आप देखेंगे ग्रेडियंट टेक्सचर से हमें कुछ नहीं दिख रहा, सिर्फ वाइट वाइट दिख रहा है।
अभी हमें यहाँ पर टेक्सचर कोऑर्डिनेट ऐड करना पड़ेगा। सो, जिसके लिए हम यूज़ करेंगे एक और शॉर्ट की कंट्रोल टी कंट्रोल दबाकर हम टी प्रेस करेंगे। सो, इससे होगा क्या कि एक टेक्सचर कोऑर्डिनेट और एक मैपिंग नोड दोनों इसमें ऐड हो जाएंगे। सो टेक्सचर कोऑर्डिनेट बताता है कि टेक्सचर जो है कैसे अप्लाई होगा हमारे मैश पर, एंड मैपिंग से हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं, जैसे इसकी location, rotation and scale. So अभी मैं देखूँ बॉटल के चारों तरफ तो आप देखेंगे ग्रेडियंट जो है यहाँ पर पीछे की तरफ आ रहा है, ठीक है, यानी कि ये पीछे से आगे की तरफ आ रहा है, जो कि हमें नहीं चाहिए, हमें चाहिए बॉटम टू टॉप। सो हम इस टेक्सचर को रोटेट कर देंगे। हम एक्स में करके देखेंगे कुछ नहीं हो रहा, वाई में करके देखेंगे। सो आपने देखा अराउंड 90 के करीब ये हमारा रोटेट हो गया, तो इसको हम वाई वैल्यू को 90 कर देंगे, ठीक है। तो ये हमारा जो ग्रेडियंट टेक्सचर है बॉटम में आ रहा है, इससे हम इसकी लोकेशन भी कंट्रोल कर सकते हैं। मैं इसको ऊपर लाता हूँ, करीब माइनस फिफ्टी पे ये करीब यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। सो हमारा ग्रेडियंट टेक्सचर हो गया। अब हमें करना क्या है कि ग्रेडियंट जो है काफ़ी स्मूथ आ रहा है, यानी कि ब्लैक से और वाइट के बीच की जो ट्रांजिशन है वो आप देखेंगे कि वो आप देखेंगे यहाँ पर ब्लैक है, फिर ये ग्रे हो रहा है, फिर धीरे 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 डिजॉल्व हो गए, कहीं जाके वाइट हो रहा है। हमें इतनी स्मूथ ट्रांजिशन नहीं चाहिए, ठीक है। हमें जो ट्रांजिशन चाहिए वो हमें कांस्टेंट ट्रांजिशन चाहिए, यानी कि एकदम हार्ड ट्रांजिशन चाहिए। इसके लिए हम करेंगे क्या, हम शिफ्ट ए दबाकर सर्च करेंगे colour ramp, and colour ramp को इन दोनों के बीच में हम प्लेस कर देंगे, ठीक है। अभी तो इसमें कोई भी चेंजेस नहीं हुआ, लेकिन हम करेंगे क्या कि यहाँ पर आप देखेंगे तो एक ब्लैक वैल्यू मिलती है, एक वाइट वैल्यू मिलती है। सो इन दोनों नॉब से हम इसकी ब्लैक और वाइट पार्ट को कंट्रोल कर सकते हैं। हम करेंगे क्या कि ब्लैक वाले पार्ट को हम राइट की तरफ ले जाएंगे, तो आप देखेंगे ब्लैक का इन्फ्लुएंस बढ़ रहा है। एंड जब हम वाइट वाले को सिलेक्ट करके लेफ्ट की तरफ लाएंगे तो आप देखेंगे वाइट वाले का बढ़ रहा है इन्फ्लुएंस, ठीक है। जैसे इन इन दोनों को अगर हम करीब लाए तो आपने देखा इन दोनों के बीच की जो ट्रांजिशन है वो काफ़ी ज़्यादा हार्ड हो गई है। तो हम करेंगे क्या कि ये जो वाइट वाली वैल्यू है इसको हम यहाँ से भी कंट्रोल कर सकते हैं इसके पोजीशन से, तो इसको हम पॉइंट फाइव कर देते हैं जिससे सेंटर में आ जाए, ठीक है। एंड जो ब्लैक वाली है इसको इस जैसे उसको हमने पॉइंट फाइव करा, इसको एकदम इसके नज़दीक कर देते हैं पॉइंट फोर नाइन फाइव, ठीक है। सो एकदम करीब करीब आ गई। और सो इनके बीच की जो ट्रांजिशन है वो आप देखेंगे काफ़ी ज़्यादा हार्ड हो गई है, ठीक है, जो कि हमें चाहिए था। सो अब ये माइनस फोर्टी पर है, इसको हम बढ़ाते हैं करीब ज़ीरो पर लाते हैं जिससे कि ये सेंटर में आ जाए, ठीक है। सो कुछ इस टाइप से दोस्तों अभी तक हमने ग्रेडियंट टेक्सचर का सेटअप कर लिया है। अब हमें करना क्या है, अब हमें अब हमें ऐड करना है mix shader node. Shift A दबाकर हम सर्च करेंगे मिक्स शेडर एंड हम इसके बीच में प्लेस कर देंगे। सो दोस्तों मिक्स शेडर से होता क्या है, इसमें हम दो शेडर्स को मिक्स करते हैं। तो अभी के लिए इसको हम हटा देंगे इसमें से। दोस्तों मिक्स शेडर्स हम कर क्या सकते हैं, दो शेडर्स को हम मिक्स कर सकते हैं, यानी कि शेडर वन में हम एक शेडर देंगे और शेडर टू में हम दूसरा शेडर देंगे एंड फैक्टर वैल्यू से हम उसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो शेडर वन में दोस्तों हम अपना जो पुराना टेक्सचर है, यानी कि जो हमने अपनी कैन पर अप्लाई कर रखा था ये वाला, ये जो पूरा टेक्सचर सेटअप है, इसका जो प्रिंसिपल बी एच डी एफ है वो हम शेडर वन में जोड़ देंगे, ठीक है। एंड शेडर टू के लिए हम शिफ्ट ए दबाकर एक और principal B H D F add करेंगे।
एंड इस प्रिंसिपल बी एच डी एफ को हम शेडर टू में दे देंगे। अब दोस्तों मिक्स शेडर में जो फैक्टर वैल्यू है उससे हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं? अगर ये वैल्यू अगर ज़ीरो पर है तो हमारा जो शेडर वन है यानी कि जो टॉप वाले में कनेक्टेड है वो वर्क करेगा। जैसे कि अभी हमारे ये वाला सेटअप वर्क कर रहा है, मैं इसको थोड़ा अलग कर देता हूँ इससे, ठीक है। अभी हमारे ये वाला सेटअप वर्क कर रहा है। एंड अगर इस फैक्टर वैल्यू को मैं बढ़ाता हूँ, अगर वन कर देता हूँ तो हमने जो प्रिंसिपल बी एच डी एफ दे रखा है शेडर टू में, ये वर्क करेगा। और अगर ये बीच में पॉइंट फाइव पर है तो यानी कि फिफ्टी फिफ्टी वर्क करेंगे। एंड जिस भी जिस भी वैल्यू पर ये फैक्टर वैल्यू है उसी रेशियो में ये दोनों वर्क करेंगे, ठीक है। एंड दोस्तों इस वैल्यू को हम कलर से भी कंट्रोल कर सकते हैं, यानी कि अगर हम इसमें ब्लैक कलर यानी कि इस वैल्यू में हम ब्लैक कलर छोड़ते हैं तो ये वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी अगर कलर हमारा टोटल प्योर ब्लैक है। और अगर हम इसमें प्योर वाइट कलर छोड़ते हैं तो वैल्यू वन हो जाएगी। अगर इसमें ग्रे कलर देते हैं तो वैल्यू पॉइंट फाइव हो जाएगी। जितने भी कलर में ब्लैक वैल्यू है, जैसे हम इसके बेस कलर में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे वैल्यू होती है, ये ब्लैक वैल्यू बताती है कि कलर में हमारे कितनी ब्लैक वैल्यू है। ये ज़ीरो से लेके वन तक होती है। सो जितनी भी इसमें ब्लैक वैल्यू होगी उसके अकॉर्डिंग ये फैक्टर वैल्यू एडजस्ट हो जाएगी, ठीक है। तो अब हम करेंगे क्या कि हमने जो एक कलर रैम बनाया, मैं कंट्रोल शिफ्ट लेफ्ट क्लिक करता हूँ, जो हमने ग्रेडियंट टेक्सचर बनाया उसको हम इसकी फैक्टर वैल्यू में दे देंगे। सो जहाँ जहाँ पर हमारा ब्लैक टेक्सचर होगा वहाँ वहाँ पर वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी और ये वाला सेटअप वर्क करेगा, और जहाँ पर वन होगा वहाँ पर हमारा ये second principal B H D work करेगा, ठीक है। एंड जब भी हम इसको मूव करेंगे तो जो हमारा टेक्सचर रिवील इफेक्ट है वो मूव होगा, ठीक है। तो इसी कलर वैल्यू को हम देते हैं फैक्टर में एंड इसको हम जोड़ते हैं मटेरियल आउटपुट से। सो ये कुछ इस टाइप से हमारा जो टेक्सचर रिवील का जो ग्रेडियंट टेक्सचर है वो शो होगा। अब हम एक्स वैल्यू को मूव करते हैं, मैं शिफ्ट दबा कर मूव कर रहा हूँ ताकि जो इसकी मूवमेंट है वो थोड़ी थोड़ी मूवमेंट हो। तो ऐसे करके दोस्तों हम टेक्सचर रिवील इफेक्ट बना सकते हैं। लेकिन दोस्तों ये काफ़ी सिंपल लग रहा है और काफ़ी बोरिंग लग रहा है, क्योंकि एकदम इसमें जो लाइन है वो एकदम स्ट्रेट आ रही है। इसको थोड़ा सा अनइवननेस देने के लिए हम इसमें नॉइस टेक्सचर को ऐड करेंगे। हम करेंगे क्या, हम जाएंगे ऐड में एंड टेक्सचर में, यहाँ पर हम नॉइस टेक्सचर को यहाँ पर प्लेस करेंगे, ठीक है। एंड अब हमें करना क्या है दोस्तों, अब हमें नॉइस टेक्सचर और ग्रेडियंट टेक्सचर को दोनों को मिक्स करना है, फिर उस वैल्यू को हम कलर एम में देंगे। तो हम शिफ्ट ए दबाकर मिक्स कलर नोड को इंसर्ट करेंगे जिससे कि हम इन दोनों को मिक्स कर सके एंड इसके बीच में हम प्लेस कर देंगे, ठीक है। सो अभी आप देखेंगे कुछ नहीं हुआ। सो दोस्तों इसको प्लेस करने के बाद आप देखेंगे ग्रेडियंट टेक्सचर है वो कलर ए में जुड़ गया है एंड कलर बी में हम अपने नॉइस टेक्सचर को जोड़ देंगे, ठीक है। सो कुछ इस तरीके से इसमें नॉइस आ गई है। बट अगर कंट्रोल शिफ्ट में लेफ्ट क्लिक करता हूँ इस पर नॉइस टेक्सचर पर, तो आप देखेंगे नॉइस जो है हमारी वो स्ट्रेच हो रही है, क्योंकि इसको हमने टेक्सचर कोऑर्डिनेट्स नहीं दिए। तो इसको हम ऑब्जेक्ट कोऑर्डिनेट दे देते हैं।
ठीक है। एंड अब हम अपने कलर एम पर कंट्रोल शिफ्ट लेफ्ट क्लिक करके उसका प्रीव्यू लेते हैं। तो ये कुछ इस टाइप से दिख रहा है दोस्तों। एंड इसकी जो ये जो स्लोप है इसके स्केल से हम कंट्रोल कर सकते हैं। जितनी वैल्यू को आप बढ़ाएंगे ये उतना छोटा होता जाएगा इसका स्केल, ठीक है। एंड अब मैं कंट्रोल शिफ्ट लेफ्ट क्लिक करता हूँ मिक्स शेडर पे ताकि हमें डायरेक्ट टेक्सचर दिखे। सो कुछ इस टाइप से हमारा टेक्सचर दिख रहा है। मैं इसका स्केल बढ़ाता हूँ करीब इतना। एंड अब हम एक्स वैल्यू को मूव करते हैं तो आप देखेंगे कि हमारा टेक्सचर कुछ इस टाइप से रिवील हो रहा है, ठीक है। इसमें दोस्तों हमें डिटेल की वैल्यू मिलती है नॉइस टेक्सचर में, जिससे हम इसकी डिटेल कंट्रोल कर सकते हैं। इसको अभी मैं बढ़ाता हूँ तो आप देखेंगे कि इसमें और भी ज़्यादा डिटेल आने लग गई। अगर इसको मैं वापस ज़ीरो पर या टू पर जो था बाय डिफ़ॉल्ट, या देखेंगे कितना स्मूथ आ रहा है इसके जो कॉर्नर्स है। एंड अगर मैं इसको फुल कर देता हूँ तो इसमें और भी ज़्यादा डिटेल ऐड हो गई है, ठीक है। सो ये भी आप ऐड कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं इसमें ऐड करना। एंड दोस्तों अगर आपको लग रहा है कि ये जो नॉइस टेक्सचर है काफ़ी ज़्यादा बड़ा आ रहा है क्योंकि इसकी नॉइस है वो आप देखेंगे कि यहाँ से लेके इतने बड़े एरिया में आ रही है, तो आप कर क्या सकते हैं कि जैसा कि हम हमें मिक्स शेडर में मिलता है फैक्टर वैल्यू, ऐसे हमें मिक्स कलर में मिलता है। अगर इसको हम ज़ीरो की तरफ ले आते हैं तो होगा क्या, हमारा ग्रेडियंट टेक्सचर वर्क कर रहा है, एंड फुल अगर वन कर देते हैं तो सिर्फ नॉइस टेक्सचर वर्क कर रहा है। तो अभी ये बाय डिफ़ॉल्ट पॉइंट फाइव पर थी, तो इसकी वैल्यू को आप कम करके जो नॉइस टेक्सचर है उसका इन्फ्लुएंस कम कर सकते हैं। आप देखेंगे जैसे ही मैं पॉइंट वन कर रहा हूँ, पॉइंट वन के करीब आ रहा हूँ, तो हमारा जो स्लोप है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेट सा आ रहा है। तो इससे हम कंट्रोल कर सकते हैं। इसको भी हम पॉइंट थ्री कर देते हैं, यहाँ से भी इसके आप चेंजेस कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों नॉइस टेक्सचर में आपको डिस्टॉर्शन वैल्यू मिलती है, जिसको आप बढ़ाकर आप इसमें डिस्टॉर्शन ऐड कर सकते हैं। तो मैंने इसकी वैल्यू को भी तीन करा है डिस्टॉर्शन वैल्यू को, एंड अब मैं एक्स वैल्यू को मूव करता हूँ तो ये कुछ इस टाइप से आ रहा है, ठीक है। सो, दोस्तों ये आपके ऊपर है कि आप किस टाइप का इफेक्ट चाहते हैं एग्जैक्टली। अब मैं इसको पॉइंट फाइव पर लेके जा रहा हूँ तो ये कुछ इस टाइप से आ रहा है, ठीक है। डिस्टॉर्शन को अभी के लिए हम ज़ीरो कर देते हैं वापस। एंड इसमें रफनेस वैल्यू मिलती है, रफनेस से भी आप इसकी जो कॉर्नर्स है उसकी रफनेस कंट्रोल कर सकते हैं। अगर ये आपने वन कर दी तो ये काफ़ी ज़्यादा कुछ इस टाइप से डिटेल आएंगी, ठीक है। तो इसको हम पॉइंट फाइव रहने देते हैं एंड डिटेल को अभी हम एट कर देते हैं। स्केल वैल्यू को हम थर्टी कर देते हैं। एंड अब हमें करना क्या है, हम हमने सिर्फ इसकी जो लोकेशन वैल्यू है उस पर की फ्रेम ऐड करने हैं, एनिमेट करना है उसको। तो ऐसा लगेगा कि हमारा जो टेक्सचर है वो रिवील हो रहा है, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा बड़ा आ रहा है यहाँ से लेके यहाँ तक, तो मैं करूँगा क्या, फैक्टर वैल्यू को चेंज करके पॉइंट थ्री कर दूँगा। एंड दोस्तों जो हमारा सेकंड जो टेक्सचर आ रहा है, यानी कि एक मिनट सॉरी, यानी कि ये तो हमारा हो गया मेन टेक्सचर जो हमने ऑलरेडी बना रखा था अपनी कैन पर। एंड जो सेकंड जो ये वाइट कलर का टेक्सचर आया है वो ये प्रिंसिपल बी एच डी एफ है। आप यहाँ से इसको भी कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे हमारा जो ओरिजिनल टेक्सचर है वो मेटेलिक है, तो मैं इसको भी मेटेलिक कर सकता हूँ।
एंड इसकी भी रफनेस को मैं कंट्रोल कर सकता हूँ। जैसे मान लीजिए ये इसको मैं चाहता हूँ काफ़ी ज़्यादा शाइनी दिखे ये, एंड जो इसके बाद में जो टेक्सचर आ रहा है वो इसके ऊपर ऐसे आए, तो वो भी हम इसमें कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं करूँगा क्या, इसकी रफनेस को तो थोड़ा बढ़ा दूंगा लेकिन इसको मेटेलिक रखूँगा। एंड इसका कलर भी आप कंट्रोल कर सकते हैं। आप इसमें जो भी चेंजेस करेंगे या जो भी कलर इसका सेट करेंगे वो इसकी नीचे वाली जो कैन है उसका रहेगा। एंड जो उसके ऊपर जो टेक्सचर आ रहा है उसके लिए आपको जो टेक्सचर अप्लाई कर रखा है उसकी सेटिंग करनी पड़ेगी। ठीक है, सो दोस्तों हमने जो अपना टेक्सचर रिवील है उसके बेसिक नोड हमने ऐड कर लिए हैं। अब हम सिंपली करते क्या हैं, अब हमें इस, इसको हमें सिंपली एनिमेट करना है। एनिमेट करने के लिए हम करेंगे क्या कि हम यहाँ कॉर्नर पे जाएंगे, जब ये प्लस का आइकन आएगा तो इसको हम ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ पर ले आएंगे। एंड यहाँ से हम इसको एडिटर टाइप को चेंज करके इसको हम टाइमलाइन बना देंगे। ठीक है, एंड इसको हम थोड़ा नीचे लाते हैं। इस पर लेफ्ट पे क्लिक करेंगे तो ये वन पर आ जाएगा। एंड हमारा जो फ्रेम रेट है वो भी ट्वेंटी फोर पर सेट है, इसको चेंज करके हम थर्टी कर देंगे। ठीक है, यानी थर्टी फ्रेम पर सेकेंड। वन पर लाके दोस्तों हम ये जो एक्स वाली वैल्यू है जिससे हम टेक्सचर को मूव कर रहे थे, इस वैल्यू को हम नीचे ले जाएंगे, लोअर वहाँ तक ले जाएंगे जब ये टेक्सचर पूरा डिसअपीयर हो जाए, यानी गायब हो जाए। तो ये करीब फिफ्टी टू पर ये गायब हो गया। अब हम सिंपली करेंगे क्या, राइट क्लिक करेंगे, इंसर्ट की फ्रेम कर देंगे तो ये येलो हो जाएगा। एंड जितनी भी आपको लंबी एनिमेशन बनानी है, मतलब ये जो टेक्सचर रिवील इफेक्ट है स्लो आए फास्ट आए, उसके अनुसार आप सेकंड की फ्रेम ऐड कर सकते हैं। ऐसे मैं चाहता हूँ पाँच सेकंड की एनिमेशन, तो थर्टी फ्रेम पर सेकंड पर है, यानी कि तीस फ्रेम है एक सेकंड में, पाँच सेकंड के लिए मुझे डेढ़ सौ पर जाना पड़ेगा। सो मैं अपनी टाइमलाइन को डेढ़ सौ पर ले आया। एंड ये जो फिफ्टी टू वाली वैल्यू है मैं इसको बढ़ाता हूँ, सॉरी घटाता हूँ। सो देखें हमारा टेक्सचर रिवील हो रहा है। और जब ये पूरा रिवील हो जाएगा, जैसे कि ये करीब minus fifty five, minus fifty eight पर पूरा रिवील हो गया। अब मैं राइट क्लिक करके इसमें इंसर्ट की फ्रेम कर दूँ अगेन। सो हमने इसमें दो की फ्रेम ऐड कर लिए। अब मैं स्टार्टिंग में जाता हूँ एंड इसके एंड वैल्यू को हम डेढ़ सौ कर देते हैं। अब मैं इसको प्ले करता हूँ। सो ये कुछ इस टाइप से हमारी जो टेक्सचर रिवील है उसकी एनिमेशन दिखेगी। ठीक है, एंड आप कर क्या सकते हैं, इसको एडिटर टाइप को चेंज करके हम ग्राफ एडिटर करते हैं। एंड इसमें हमने जो की फ्रेम ऐड करे हैं, की फ्रेम जो हमने ऐड करे हैं, मैं इसको नॉर्मलाइज करता हूँ। तो ये बाय डिफ़ॉल्ट देखेंगे तो ये बेजियर कर्व में ऐड हुए हैं। तो हम ए प्रेस करेंगे सिलेक्ट ऑल के लिए, टी प्रेस करेंगे, यहाँ पे हमें कई सारी इंटरपोलेशन मिलती है, इसको हम लीनियर कर देंगे। लीनियर यानी कि पहले क्या था, स्टार्टिंग में फास्ट था, बीच में स्लो था, एंड में फास्ट था। अब ये कांस्टेंट स्पीड पर चलेगा हमारा जो एनिमेशन है। तो इसको हम वापस टाइमलाइन करेंगे एंड इसको हम प्ले करते हैं अब।
ठीक है। सो दोस्तों ऐसे हमने इसको टेक्सचर को एनिमेट कर लिया। इस, अब इस कैन को भी आप ऐसे ही एनिमेट कर सकते हैं और एक कूल लुकिंग एनिमेशन इफेक्ट बना सकते हैं। एंड दोस्तों ये जो टेक्सचर हमने बनाया है टोटली प्रोसीजरल है। प्रोसीजरल का मतलब है कि हम इसको किसी भी पॉइंट पर चेंज कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैं इसको यहाँ पॉज करता हूँ एनिमेशन को, एंड इसकी जो नॉइस है मैं उसकी स्ट्रेंथ चेंज कर सकता हूँ। जैसे मान लीजिए मैं इसके, इसको बढ़ाता हूँ, करीब पॉइंट फाइव करता हूँ एंड अब प्ले करता हूँ। सो जो हमारे जो चेंजेस है वो तुरंत अप्लाई हो जाएंगे एंड जो हमारी एनिमेशन है वो उसी स्टाइल में प्ले होगी। ठीक है, यानी कि अगर मैं इसको पॉइंट वन कर देता हूँ तो आप देखेंगे काफ़ी स्ट्रेट आएगी हमारी एनिमेशन। ठीक है, मैं इसको पॉइंट फोर करता हूँ। मान लीजिए मैं डिस्टॉर्शन ऐड करना चाहता हूँ। सो डिस्टॉर्शन ऐड करने के बाद कुछ ऐसे दिखेगी हमारी एनिमेशन। ठीक है, सो ज़ीरो करता हूँ। इसकी स्केल वैल्यू को मान लीजिए मैं कम करता हूँ, सो ऐसे दिखेगी। सो जो भी आप चेंजेस करना चाहें दोस्तों इसमें एट इट किसी भी पॉइंट पर आप वो चेंजेस कर सकते हैं। ये टोटली प्रोसीजरल टेक्सचर है। एंड आप चाहते हैं जो इसके नीचे वाली जो कैन आ रही है ओरिजिनल कैन, उसको मैं नॉन मेटेलिक भी बना सकता हूँ। सेटअप है उसमें तुरंत ही अपडेट हो जाएगा। मान लीजिए मैं उसको ब्लैक बनाना चाहता हूँ तो मैं ब्लैक बना सकता हूँ। ठीक है, मैं उसको टोटली शाइनी बनाना चाहता हूँ, शाइनी मेटेलिक। सो दोस्तों it is totally upon you कि आप चाहते क्या हैं, मतलब किस टाइप का आप इफेक्ट चाहते हैं। जो भी चाहते हैं आप उसको यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं।